हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आप सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन लेके आ रहा हूँ। बहुत ही अच्छी ग्रेट ओपनिंग आ रही है आपकी POWERGRID की तरफ से, PGCIL की तरफ से और UTCIL की तरफ से। आप सभी लोगों के लिए रिक्रूटमेंट आउट हो चुका है with the help of GATE 2021। जैसे कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि gate 2021 के थ्रू जो पिछला गेट था आपका, उसके थ्रू आपकी रिक्रूटमेंट आउट हो चुका है। बहुत ही ज़्यादा वैकेंसीज हैं इसमें, 105, 105 वैकेंसी हैं दोस्तों। हाँ, POWERGRID में ही 105 वैकेंसीज हैं। और इसमें मैं ये बता देता हूँ पहले आपको कौन सी कौन सी ब्रांच एलिजिबल है इसमें, जिससे कि आप इस वीडियो को कंटिन्यू करो। देखो आपकी इसमें सीएस देखने को मिल जाएगी, कंप्यूटर साइंस, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग आपको देखने को मिल जाएगी, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन देखने को मिल जाएगी और CIVIL इंजीनियरिंग आपको देखने को मिल जाएगी। बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक्स वाले बच्चे बोलते हैं कि हमारी वैकेंसीज नहीं निकलती हैं, तो आप सभी लोगों के लिए ग्रेट रिक्रूटमेंट है ये, ठीक है। तो बहुत ही ज़्यादा गोल्डन अपॉर्चुनिटी है सारे स्टूडेंट्स के लिए। चलो डिटेल में डिस्कस करते हैं क्या आपकी एलिजिबिलिटी होने वाली है, कितना गेट का स्कोर कार्ड लगेगा आपका और कितने स्टूडेंट्स इसमें एलिजिबल हैं और कौन-कौन इसको फिल कर सकता है, पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे। बहुत ही अच्छा रिक्रूटमेंट आपका आउट हो चुका है with the help of GATE 2021, ठीक है। तो उससे पहले दोस्तों अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर ही लेना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना, क्योंकि आप सभी लोगों के लिए बेहतरीन खोज खोज के इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन प्रोवाइड करना हमारा काम है, ठीक है। आप केवल चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और टेलीग्राम पर अगर आप ज्वाइन होना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने टेलीग्राम की लिंक प्रोवाइड कर दी, उसको भी जाकर ज्वाइन कर सकते हो, जिससे कि आपके पास टाइमली नोटिफिकेशन पहुँचता रहे, ठीक है। तो चलो मैं आपको ना ज़्यादा टाइम बर्बाद करते हुए सीधे आपको साइट पर ले जाकर और आपका एडवर्टीजमेंट के बारे में पूरा बताता हूँ डिटेल में। बहुत ही ग्रेट रिक्रूटमेंट आपके लिए आउट हो चुका है। gate 2021 वाले स्टूडेंट्स के लिए वैसे बहुत कम रिक्रूटमेंट आए थे, लेकिन ये उनके लिए एक one of the best recruitment होने वाला है, ठीक है। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ मैं POWERGRID की ऑफिशियल वेबसाइट पर हूँ। तो जैसे ही आप नीचे आओगे करियर सेक्शन में आपको जॉब ओपनिंग में क्लियर करो, क्लिक करोगे तो वहाँ आपको एक एडवर्टीजमेंट देखने को मिल जाता है। जैसे कि यहाँ देख सकते हो ये पहले नंबर पे आपका लिखा हुआ है recruitment for the post of assistant engineer trainee, AET की पोस्ट पर होने वाला बहुत ही ग्रेट रिक्रूटमेंट है। तो मैं इसको पहले क्लिक करके डाउनलोड कर लेता हूँ और आप जब तक चैनल को सब्सक्राइब करो फिर डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आप इसको डाउनलोड कर लेना। तो दोस्तों ये जो मैं खोला हुआ हूँ ये ही है आपका POWERGRID का एडवर्टीजमेंट, आपका अभी डाउनलोड हुआ है, मतलब अभी अपलोड किया गया साइट पर 27/1 आज ही की तारीख में। तो जैसे कि यहाँ देख ही सकते हो आप, recruitment for the assistant engineer training, computer science, electrical engineering, civil engineering, electronics and communication, ये चार ब्रांच आपकी एलिजिबल होने वाली हैं थ्रू gate 2021। तो चलो मैं नीचे ले जाता हूँ आपको और पूरा दिखाता हूँ आपको क्या नोटिफिकेशन में है। देखो वैकेंसीज का आपको डिवाइडेशन दिखा देता हूँ, बहुत ही अच्छा रिक्रूटमेंट है। यहाँ पे देखो कंप्यूटर साइंस में 34 वैकेंसीज हैं टोटल, PGCIL में दो वैकेंसीज हैं आपकी, मतलब दो पी एस यूज़ आपका रिक्रूट कर रही हैं, तो एक PGCIL में 34 है और 3 आपकी CTUIL में, यानी कि 37 वैकेंसीज हो जाती हैं आपकी सीएस इंजीनियरिंग के लिए। उसके बाद में आप इलेक्ट्रिकल के लिए आओगे तो 55 वैकेंसी प्लस 5, 60 वैकेंसीज हो जाती हैं आपकी इलेक्ट्रिकल के लिए। CIVIL के लिए आपकी वैकेंसीज हो जाती हैं 4, नंबर ऑफ वैकेंसीज 4 हैं।
इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के लिए भी आपकी चार वैकेंसीज हैं। टोटल मिला के आपकी वैकेंसीज हो जाती हैं वन जीरो फाइव, एक सौ पाँच वैकेंसीज हैं आपके, ठीक है। तो अपने हिसाब से देख लेना कौन सी ब्रांच में आप लाई करते हो। और फिर उसके बाद में देखो यहाँ पे लिखा हुआ है वैलिड गेट स्कोर होना चाहिए आपकी कंसिस जो भी आपकी रिस्पेक्टिव ब्रांच है उसमें, सी एस का सी एस में, इलेक्ट्रिकल का डबल ई में, सिविल का सी ई में, इलेक्ट्री इलेक्ट्रॉनिक्स का ई सी में, ठीक है। तो gate 2021 के थ्रू है। आपकी एज लिमिट जो है 28 ईयर्स होनी चाहिए, 28 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और फिर उसके बाद में ये अनरिजर्व्ड कैंडिडेट के लिए, और जो रिजर्व्ड कैंडिडेट है उनके लिए फिर एज रिलैक्सेशन जो मिलता है उनको वही मिलेगा, ठीक है फ्रेंड्स। जैसे कि तीन साल का आपको ओबीसी को मिलता है, पाँच साल का आपका एस सी एंड एस टी को मिलता है, तो उसका आप देख लेना, ठीक है। और फुल टाइम आपकी डिग्री होनी चाहिए, मिनिमम सिक्सटी परसेंट होनी चाहिए फॉर द अनरिजर्व्ड कैंडिडेट, और रिजर्व्ड कैंडिडेट के लिए आपका थोड़ा सा रिलैक्सेशन दे रखा है इसमें, ठीक है, वो देख लेना आप जो भी आपको देखना हो उसमें, ठीक है। इसको नोटिफिकेशन को मैं टेलीग्राम में प्रोवाइड कर दूंगा, वहां से जाके आप देख लेना इसको। बहुत ही ज़्यादा ग्रेट ओपनिंग है। सिलेक्शन प्रोसीजर आपका क्या होने वाला है, देखो गेट के थ्रू होने वाला है, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है, लेकिन आपका किस बेसिस पे होने वाला है मैं वो आपको बता देता हूँ। वेटेज क्या होने वाला है, देखो दोस्तों, आपका जो गेट के मार्क्स लगेंगे आउट ऑफ हंड्रेड वो 85% आपका गेट का वेटेज होगा, 15% जो वेटेज होगा उसमें से 3% आपका जीडी का होगा, ग्रुप डिस्कशन का, पीआई का पर्सनल इंटरव्यू जो होता है आपका वो 12% होगा। तो टोटली आपका मोस्ट प्रोबेबली जो होने वाला है वो गेट के बेसिस पे ही होने वाला है। तो जिसमें किस, जिस किसी के भी गेट में अच्छे मार्क्स हों वो जरूर डाले। अच्छे मार्क्स इन द सेंस ऐसा नहीं है कि आप मतलब 80 प्लस हो तो ही डालो, आप रीजनेबल मार्क्स हैं आपकी, अगर स्कोर कार्ड जो गेट स्कोर है आपका 800 प्लस है या 850 प्लस है तो आप जरूर डालना, ठीक है। मेरे हिसाब से तो यही डालना आप, ठीक है। और आपका gate 2021 का ये हो गया। और मैं आपको बता देता हूँ जो आपकी एग्जामिनेशन फीस है, जो मतलब एप्लीकेशन फीस है, वो फाइव हंड्रेड रुपीज़ है फॉर द अनरिजर्व्ड कैंडिडेट, सबके लिए वही है 500। और यहाँ पे ये देख सकते हो जैसे कि इन्होंने लिख रखा है आपको हैंडसम सैलरी मिलने वाली है चालीस हज़ार से लेके एक लाख चालीस हज़ार, तो आपको ऑन एन एवरेज 95,000 आपको स्टार्टिंग से ही मिलने लग जाती है। चलो और नीचे ले जाता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ पूरा नोटिफिकेशन पढ़ के पूरा। और देखो ये यहाँ पे लिखा हुआ आपकी, ये लिखा हुआ कि फाइव हंड्रेड रुपीज़ लगेंगे आपके। No hard copy of application is required, किसी को सेंड नहीं करना है, ऑनलाइन ही भरना है आपको। गेट का स्कोर कार्ड डालना है वेरिफिकेशन के लिए at the time of GD. GATE का स्कोर कार्ड आपको लेके जाना है हार्ड कॉपी के फॉर्म में at the time of interview के दौरान और ज्वाइनिंग के दौरान, ठीक है। तो आप उसको ज़रूर संभाल के रखें। और जो भी आपके पास, जो भी आपका कास्ट सर्टिफिकेट हो गया, डोमिसाइल सर्टिफिकेट हो गया और डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट हो गया, जो भी आपके सर्टिफिकेट हैं और ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट, उनको सब अपलोड करना है आपको उस पर जो आप फॉर्म फिल करोगे, ठीक है। तो ये सब कुछ हो गया आपका। और यही है इसमें, यही आपका फोटो आईडी कार्ड रखना है, सब कुछ रखना है। तो ये आपका मेन मेन जो है वो मैंने आपको बता दिया। जनरल इंस्ट्रक्शंस भी आप पढ़ लेना, पूरा नोटिफिकेशन देखो मैं टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से जाके इसको पूरा पढ़ लेना। और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ओपनिंग्स है फॉर दीज ब्रांचेस, चार ब्रांचेज हैं, उसमें से भी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सी एस इंजीनियरिंग के लिए और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए, क्योंकि 60 वैकेंसीज इलेक्ट्रिकल की ही हो जाती हैं और 35 के आसपास, 37 के आसपास आपकी सी एस इंजीनियरिंग की हो जाती हैं, ठीक है। तो दो वैकेंसीज निकली हैं दो पी एस यूज़ में आपकी, मैं दोबारा से लिख देता हूँ, pgcil यानी कि पावर ग्रिड में pgcil, इसमें निकली हैं आपकी वैकेंसीज, और यूटीसीआईएल में, ये दोनों आपकी जो सी, सी टी यू आई एल, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है, इन दोनों में आपकी वैकेंसीज निकली हुई हैं। और जो आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो आज से ही स्टार्ट हो चुका है सत्ताईस एक दो हज़ार बाईस से, और लास्ट डेट है आपकी बीस दो दो हज़ार बाईस।
ठीक है, तो ये आपका इतना हो जाता है। और जो आपकी कट ऑफ जो भी एज वगैरह है वो सारी काउंट होंगी इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस से, ठीक है। तो इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस से लेके जो भी आपकी अट्ठाईस साल के होंगे बंदे, उनका एज क्राइटेरिया काउंट होगा इसमें। तो मेन मेन पॉइंट यही है, मैं एक बार आपको समराइज कर देता हूँ पूरा इस समरी में। देखो आपकी जो वैकेंसीज हैं सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, दूसरे नंबर पे सीएस इंजीनियरिंग में, फिर उसके बाद में CIVIL की हैं और फिर ईसी की हैं। ईसी की बहुत कम वैकेंसीज हैं, ज़्यादा नहीं है लेकिन हैं, ठीक है। टोटल मिला के वन जीरो फाइव वैकेंसीज हैं आपकी। With the help of GATE होने वाला है। 85% आपका गेट का स्कोर कार्ड लगेगा और 15% आपका पीआई और जीडी लगेगा। उसमें से पीआई का जो होगा आपका वो 12% होगा, जीडी का आपका 3% होगा। यही टोटल है और आज से आपके फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। और कोई भी क्वेरी हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पड़ी हुई है टेलीग्राम की, वहाँ जाके आप हमसे पूछ सकते हैं और कमेंट बॉक्स में भी कमेंट कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो बहुत ग्रेट ओपनिंग है फॉर दीज स्टूडेंट्स, इसी के लिए कम है वैकेंसीज लेकिन हैं, ठीक है। चलो मिलते हैं किसी अगली धमाकेदार रिक्रूटमेंट के साथ। अभी आपके लिए बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट है रिक्रूटमेंट है, तो इसमें आप फिल कीजिए और कोई ही होगा आपको मैं बताता रहूँगा। बहुत ज़्यादा ग्रेट ओपनिंग्स आने वाली हैं और gate 21 से भी आने वाली हैं, gate 22 से भी आने वाली हैं, तो आप अपनी प्रिपरेशन करते रहो। गेट का कोई फर्दर नोटिफिकेशन नहीं है पोस्टपोन होने का, तो आगे डिस्कस करते हैं, ठीक है। चलो मिलते हैं किसी अगली धमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। जहाँ भी रहिए पढ़ाई करते रहिए, मचाते रहिए, पढ़ाई नहीं छोड़नी है, ठीक है। चलो मिलते हैं किसी अगली धमाकेदार वीडियो में। जय हिंद जय भारत।